Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की मेरी वीडियो है मेरा hometour, जो मैं आपको आज करवाना चाहती हूँ। क्योंकि पहले इतने दिनों से मैंने इसलिए नहीं करवाया था क्योंकि मैं सोच रही थी कि पूरा घर कंप्लीट हो जाता तो ही आपको दिखाती, लेकिन उसे अभी टाइम लग गया, इसलिए मैं आपको अभी hometour करवा देती हूँ अपना। तो हमारा घर डबल स्टोरी है, जो ग्राउंड फ्लोर है उसकी अभी तक तैयारी नहीं हुई है, और जो फर्स्ट फ्लोर है हम वहाँ पे रह रहे हैं उसकी हमने तैयारी करवा ली है। तो जैसा भी है, जितना हमारा रेडी हुआ तो मैं आपको वो दिखा देती हूँ। तो चलिए चलते हैं मेरे साथ।
तो फ्रेंड्स ये देखिए बाहर से हमारा घर। तो हमने दो गेट रखे हैं, तो बड़ा वाला तो गाड़ी के लिए और ये छोटा वाला तो यहीं एक्टिवा और बाइक और हमने आना जाना हो तो यहीं से जाते हैं। और हमारा घर ग्यारह मरले में है। ये देखिए वहाँ तक बाउंड्री है जो दिख रही। और जितना इसका चौड़ाई है घर की उतनी ही लंबाई है, दोनों तरफ से एक जैसा जे। और अभी चलते हैं अंदर। तो यहाँ पे लोन में एक चिड़िया आ गई थी, छोटा सा बच्चा, और सौरिश ने यहाँ इसको बिठा के रखा हुआ चेयर पे और पानी पिलाया। तो घर के आते ही अंदर और राइट साइड ये देखिए हमने ये पौधे लगाए हुए हैं, और अभी तो इसके ऊपर बेले। और ये हमारा आंगन जिसे हम पंजाबी में वेड़ा कहते हैं। और आगे यहाँ पे हम गाड़ी लगाते हैं। और लेफ़्ट साइड आ जाए तो हमने ये घर का लोन रखा हुआ है। तो यहाँ पे सेंटर में ग्रास है हरा वाला, और साइडों साइडों में फूल है, और बीच बीच में मैंने कुछ पौधे भी उगाए हैं, कोई बेलें वगैरह जो सब्जी थोड़ी बहुत हरी मिर्च वगैरह, ये मैंने आपको पहले भी दिखाई कई बार। और अभी चलते हैं। और ये बरामदा है, लेकिन इसका अभी कुछ पता नहीं है, इसको शायद तोड़ देना है, तो जब ये इसका कुछ हल होगा तो पता चल जाएगा। तो अभी चलते हैं अंदर। लाइट ऑन कर दी है मैंने। और ये है हमारा ग्राउंड फ्लोर, और ये उसका लिविंग एरिया, और ये यहाँ पे मैं पूजा करती हूँ। तो ये मेरा पूजा का स्थान है। और देखिए यहाँ सीलिंग हो गई है, लाइट्स भी लग गई हैं, और अभी बस टाइलें लगनी थी। ये देखिए टाइलें रखी पड़ी हैं, लेकिन अभी आपको पता ही है ये सब कोरोना के चलते सब कुछ बंद है। तो अभी चलते हैं हम ऊपर।
तो ये है हमारा लिविंग एरिया ऊपर वाला, जहाँ अब हम रहते हैं। तो यहाँ पे सिंपल हमने एक सोफ़ा रखा है, दो चेयर रखी हैं और ये चेयर कभी हम बाहर भी ले जाते हैं क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा सामान नहीं रखा अभी। तो अभी हमारा घर का काम ही चल रहा है, तो जितनी हमें ज़रूरत है बस उतना ही सामान है, उससे भी कई चीज़ें तो अभी नहीं है हमारे पास। तो ना तो डाइनिंग टेबल है, नीचे बैठ के कभी ये टेबल पे यही खाना खा लेते हैं। तो ये जो सामने दिख रहा है, तो फ़िलहाल तो मैं इसे स्टोर के लिए यूज़ करती हूँ, तो बाद में पता नहीं इसका क्या करना है क्या नहीं। तो मैंने तो यहाँ इसके अंदर फ्रिज भी इधर ही रखा है क्योंकि फ्रिज किचन में नहीं आता था, किचन बहुत ज़्यादा तंग हो जाती थी। तो मैंने ये देखिए ये फ्रिज भी मैंने इधर ही रखा हुआ, और भी जो खलारा घर का एज ए स्टोर यूज़ करती हूँ मैं इसे। और ये देखिए ये सारा वुडन वर्क करवाया हुआ हमने। और यहाँ पे देखिए ये हमने पौड़ियों के नीचे ये स्लेट लगवाए हैं, टाइल नहीं है ये, जो पहाड़ों में स्लेट होती है घरों के ऊपर वो। और इस दीवार पे लगाया हुआ हमने टीवी, तो टीवी पे कैमरे ऑन है। और ये है हमारी किचन। तो किचन में भी ज़्यादा बर्तन नहीं है, तो उतने ही हैं जितने छोटी सी किचन में आ सके। किचन तो आप लोगों ने मेरी कई बार देखी भी है। तो ये जो सारी ये वुडन वर्क हुआ है तो इस पे अभी पॉलिश होना बाकी है। तो ये देखिए ये किचन की मेरी विंडो है, तो ये आपको खोल के दिखाती हूँ। ये देखिए सौरिश के पापा बैठे हैं और देखिए सारा बाहर का व्यू पूरा दिख जाता है यहाँ से शीशे से। और ये है हमारे घर की बालकनी। तो हमारे घर में दो बालकनीज़ हैं, ये बड़ी वाली है। तो ये देखिए यहाँ पे पूरा टफन ग्लास लगा है, यहाँ पे हम चल फिर सकते हैं, इसका टूटने की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे भी हमने वो लगाया नीचे, ये टाइल नहीं है, ये भी हमने स्लेट लगाए हैं। और आजकल तो कूलर भी यही रहता हमारा।
तो अभी चलते हैं फिर से अंदर। और ये है हमारा वॉश बेसिन और साथ ही में ये हमारा टॉयलेट है। और ये टॉयलेट है हमारा जो इंडियन टॉयलेट, वो है ये। और यहाँ पे भी ये सारे विंडो है, तो ये उठा के देखिए आप चिप तो बाहर सारा दिखेगा, यहाँ से भी शीशा लगा पूरा। और अभी चलती हूँ मैं, तो ये है बेडरूम। तो हमारे घर में दो बेडरूम है ऊपर और एक ये वाला। तो यहाँ पे तो ज़्यादातर सोरिश की चीज़ें मिलेगी आपको, और मेरा मेकअप का सामान भी यहीं पे है क्योंकि कोई मेरा ड्रेसिंग अलग नहीं बना हुआ, तो यहीं पे मैं शीशा लगा जो अलमारी के अंदर, तो उसी से देख के मैं मेकअप वगैरह कर लेती हूँ, जो क्रीम कॉम करनी है यहीं पे, तो इसलिए मैंने अपने सारा सामान भी यहीं रखा है। और ये एक अलमारी है छोटी सी, इसमें सिर्फ सोरिश के ही कपड़े हैं। और बेडरूम के साथ ही अटैच बाथरूम है। ये बाथरूम में टैप वगैरह शावर वगैरह सब लग गए हैं, लेकिन यहाँ पे टॉयलेट शीट है जो वो अभी तक नहीं रखी हुई। तो अभी चलते हैं हमारे मास्टर बेडरूम की तरफ। तो यहाँ पे भी हमने कोई ज़्यादा सामान नहीं रखा, बस दो चेयर रखी है और सिंपल बस एक अलमारी बनाई है छोटी सी बस, और बेड है, जैसे होटल के रूम जैसा ही है, खाली खाली सा रूम है हमारा। और ये अलमारी भी मेरे और मेरे हस्बैंड के कपड़े हैं। सिंपल ये एक टेडी रख दिया ऊपर और एसी लगा रूम में, बस इतना ही सामान है हमारे बेडरूम में। और इस बेडरूम के साथ भी ये अटैच बाथरूम।
ये वॉश बेसिन और यहाँ पे भी स्पेस थी तो हमने यहाँ पे भी एक अलमारी बना दी हुई है, फिट कर दी है बीच में ही। और ये था हमारा बाथरूम। और अभी चलते हैं, आपको दिखाती हूँ मैं इसके विंडो खोल के। तो ये देखिए यहाँ से बाहर का व्यू। अभी मैंने पूरा ये कर्टेन नहीं उठाया था, ये देखिए। और साथ ही है ये छोटा सा डोर और बाहर बालकनी। ये बालकनी छोटी है दूसरी वाली से, लेकिन यहाँ पे भी जो छोटा मंजा होता है वो एक आ जाता है। कई बार मैं यहाँ पे लगाती हूँ वो छोटा वाला मंजा फोल्डिंग। तो फ्रेंड्स अभी चलते हैं ऊपर, तो आपको मोंटी भी दिखा देती हूँ जब पूरा घर दिखाया तो। तो यहाँ पे देखिए हमने पूरा वुडन वर्क करवा दिया हुआ है। अब इसे पॉलिश होना है तो ही इसकी जो चमक है वो बाहर आएगी, ये वुडन की। तो ये मोंटी भी हमने काफ़ी बड़ी रखी है, एक छोटे रूम की तरह। तो यहाँ पे भी मैंने ये एक दीवान रख दिया हुआ, काफ़ी स्पेस थी यहीं पे भी। तो साथ में रखा हुआ इन्वर्टर और ये चूल्हा रखा हुआ है जो सर्दियों में बहुत काम आता है। तो ये देखिए विंडो से बाहर, और अभी मैं आपको दिखा देती हूँ बाहर आसपास का एरिया। तो ये आपको मैं पहले भी बहुत बार दिखा चुकी हूँ। तो ये देखिए, तो ये सामने छोटी सी पहाड़ियाँ आती हैं, ये देखिए।
और फ्रेंड्स, ये था मेरा hometour और आप प्लीज़ मुझे बताना कि आपको मेरा घर कैसा लगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। और फ्रेंड्स, अपना और फैमिली का ध्यान रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friends.